नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त Pawan Pratap, YouTube channel total power solution पे। दोस्तों, अब तक लगभग 327 वीडियोस मैं अपलोड कर चुका हूँ और हर वीडियो में मैंने कोशिश की है कि ईमानदारी से जो नॉलेज है उसको आप लोगों तक मैं डिलीवर कर सकूँ। अगर आप हमारे चैनल की सभी 327 वीडियोस को देख लेते हैं तो आप टेक्निकली स्ट्रॉन्ग तो हो ही जाएँगे, साथ में प्रैक्टिकली भी आप जो होम अप्लायंसेज हैं उनकी रिपेयरिंग सीख सकते हैं। तो आप हमारे चैनल की 327 वीडियोस को जाकर देख सकते हैं ताकि आप लोग अपना काम भी वहां पे शुरू कर सकें, रिपेयरिंग का काम आप शुरू कर सकें। जैसे इंडक्शन है, इन्वर्टर है, स्टेबलाइजर है, आरओ है, एसएमपीएस है, जितने भी होम अप्लायंसेज हैं या डिवाइसेज हैं उनको रिपेयरिंग करने के लिए मैंने ये सभी वीडियोस अपलोड की हैं। साथ में थ्योरेटिकल वीडियोस भी मैंने अपलोड की हैं ताकि थ्योरेटिकली स्ट्रांग होंगे, उसके बाद ही आप प्रॉपर तरीके से प्रैक्टिकल को अप्लाई कर सकते हैं। आज की वीडियो भी काफी इंटरेस्टिंग रहने वाली है, इस वीडियो को भी कोशिश करें कि आप पूरा देखें। और इस वीडियो के लास्ट में एंड स्क्रीन पर चार वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं अपनी ही कलेक्शन की। समय निकालकर उन वीडियोस को जरूर देखें। दोस्तों, आज हमारे पास ये एक्साइड कंपनी का प्योर साइनवेव जो इन्वर्टर होता है 850 वीए का, वो है प्योर साइनवेव इन्वर्टर है। इसकी रिपेयरिंग के ऊपर काफी वीडियोस मैंने अपलोड किए हैं, वो आप लोगों को मिल जाएंगी हमारी प्लेलिस्ट में। आज प्रॉब्लम क्या है उसको यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं। सिंगल बैटरी का इन्वर्टर है, मैंने यहाँ पे सिंगल बैटरी से इसको कनेक्ट कर दिया है। आउटपुट भी मैंने इसकी यहाँ पे लगा दी है। अब इसको मैं यहाँ पे ऑन करता हूँ। मैंने इसको किया ऑन, यहाँ पे ये देखिए आउटपुट वोल्टेज भी आ गई है और ये बल्ब भी आपका ऑन हो गया है। लेकिन ये दो या तीन सेकंड के अंदर ही वापस बंद हो जाता है। फिर से ऑन होने की कोशिश करता है, ऑन होने की कोशिश करता है, फिर से बंद हो जाता है। आउटपुट वोल्टेज भी कुछ ज्यादा आती है। इस केस को हम पहले भी स्टडी कर चुके हैं और इसको अलग-अलग तरीके से हैंडल भी कर चुके हैं। इसमें समस्या क्या होती है कि इसका जो ये transformer से एक फीडबैक आता है, ये दो पिन का कनेक्टर है, ये देखिए ये यहाँ पे लगता है नीचे, ये आपका जो है फीडबैक वायर है, यानी कि इसकी जो आउटपुट आती है तो वहां से स्टेप डाउन होके डाउन होके जो 12 वोल्ट के आसपास ये वोल्टेज यहाँ पे स्टेप डाउन होके इसको फीडबैक के रूप में मिलती है। इस केस में कई बार कंट्रोल कार्ड में भी प्रॉब्लम हो जाती है, कई बार इस कनेक्टर में भी प्रॉब्लम हो जाती है, और कभी-कभी आपका जो है ये जो transformer है, ये देखिए फीडबैक की ये पतली वायर होती है, आउटपुट की थोड़ी मोटी वायर होती है दो न्यूट्रल फेस, लेकिन जो फीडबैक है वो आपकी पतली वायर होती है और वो आपकी जाती है कंट्रोल कार्ड पे। तो कभी-कभी ये transformer के अंदर से भी ये वायर ओपन हो जाती है। उस केस में हम क्या करें, क्योंकि ये transformer कॉपर का है, काफी कॉस्टली है, या तो इसको रिमाइंड करवाएं या फिर हमें दूसरा transformer यहाँ पे चेंज करना पड़ेगा। हालांकि इसकी जो मेन जो वाइंडिंग है वो बिल्कुल ठीक है, सिर्फ फीडबैक की जो वायर है वो कहीं से ओपन हो गई है इंटरनली।
हालाँकि संभावनाएँ कम होती है, लेकिन मेरे पास ये काफी केस आए हैं, आप लोगों के पास भी आए होंगे। ये अगर फीडबैक वायर अंदर से ओपन हो जाए, ये सब चेक करने के बाद, कनेक्टर चेक करने के बाद, यहाँ पे स्लीव चेक करने के बाद, फिर भी अगर अपनी प्रॉब्लम सोल्व नहीं होती है, यहाँ पे वोल्टेज नहीं आती है 12-14 वोल्ट के आसपास, तो इसका मतलब ये इंटरनली आपके यहाँ पे ओपन हो गई है। उस केस में हम क्या करें कि हमें पूरा transformer ये चेंज ना करना पड़े। उसके लिए हम क्या करेंगे, मेरे पास यहाँ पे देखिए एक transformer है छोटा, ये मेरे पास लगभग ढाई से तीन एम्पेयर का है। आप एक एम्पेयर का भी transformer यूज कर सकते हैं, वोल्टेज की टेपिंग रहेगी। ये मेरे पास जो है बारह जीरो बारह, ये तो इसकी इनपुट वोल्टेज है 230 जितने पे डिजाइन है, आउटपुट वोल्टेज इसकी है ये बारह जीरो बारह। आपके पास अगर सिंपली जीरो बारह भी हो तो भी आप उसको यूज कर सकते हैं। यहाँ पे हम इसकी एक वाइंडिंग को यूज करेंगे, ये बीच वाली जो है ये आपकी जीरो है, दोनों तरफ बारह है, इसलिए बारह जीरो बारह। तो इस जीरो को लेके मैं इस बारह को भी यूज कर सकता हूं, या फिर इस जीरो को लेके इस बारह को भी यूज कर सकता हूं। कनेक्शन कैसे करने हैं इसके मैं बताता हूं आपको। ये जो transformer की आउटपुट है वो डायरेक्ट हमारी इस आउटपुट सॉकेट पे जाती है न्यूट्रल और लाइन के रूप में। तो इस transformer की जो प्राइमरी है उसको आपको कनेक्ट करना है आउटपुट सॉकेट के न्यूट्रल लाइन पे। जो आउटपुट है उसका न्यूट्रल और लाइन है, वहां पे आपको इसकी प्राइमरी को कनेक्ट करना है ताकि इसको आउटपुट की 230 या 220 जो भी वोल्ट है वो मिले, और वो स्टेप डाउन होके हमारे को यहाँ, यहाँ पे 12 वोल्ट के रूप में मिलेगी। उसको हम यूज कर सकते हैं एज ए फीडबैक। ये भी फीडबैक का ही काम करेगा। मैं यहाँ पे आप लोगों को कनेक्ट करके दिखा देता हूँ, एक दूसरा कनेक्टर यूज करके मैं आपको यहाँ पे रन करके इसको दिखाता हूँ। तो आपको करना क्या है कि एक टू पिन कनेक्टर लेना है और उसको यहाँ पे कनेक्ट करना है इन दो वायर पे, एक कोई भी 12 वोल्ट और दूसरी को कनेक्ट करना है सेंटर टेप यानी कि जीरो पे। जिस मर्जी वायर को आप कनेक्ट कर सकते हैं, इसमें कोई ज्यादा पोलरिटी का इशू नहीं है। आपने एक को कनेक्ट कर दिया जीरो को और एक दूसरी को कनेक्ट कर दिया है 12 वोल्ट पे। जीरो और 12 को यूज कर लिया है, एक को हम यहाँ पे आइडल छोड़ देंगे। उसके बाद क्या करेंगे, इसको हम कनेक्ट कर देंगे जहां पे हमारा फीडबैक कनेक्ट होता है। ये हमने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया। इस transformer को मैं अभी चेक करवाने के लिए, क्योंकि सोल्डरिंग मैं यहाँ पे अभी नहीं कर रहा हूं, तो इसको आउटपुट पे सोल्डरिंग करने की बजाय मैं यहाँ पे इसकी आउटपुट पे कनेक्ट कर देता हूं। जहां से हम आउटपुट लेते हैं वहां पे आप लोगों को चेक करवाने के लिए मैं यहाँ पे उसको इसकी प्राइमरी को कनेक्ट कर देता हूं। आपको इसको इंटरनली जो ये जो सॉकेट है इसके अंदर जो दो पिनें होती है न्यूट्रल और लाइन की आउटपुट की, वहां पे आपको सोल्डर करना है और इसको अंदर एडजस्ट करना है। transformer आपको छोटा यूज करना है क्योंकि ये ढाई से तीन एम्पियर का है। आप एक एम्पियर का भी यूज करेंगे तो भी यहाँ पे चलेगा। अब इसको यहाँ पे चेक करते हैं हम। मैं इसको सामने से ऑन करता हूं।
ये देखिए यहाँ पे आउटपुट आ गई है, लोड भी ऑन है। अब ये वापस बंद नहीं होगा, जो पहले की आपका फीडबैक ओपन होने की वजह से ये बंद होता था, ये ओवरलोड दिखाएगा या शॉर्ट सर्किट दिखाता था। अब ये बिल्कुल बंद नहीं होगा, अब ये प्रॉपर तरीके से यहाँ पे काम कर रहा है। और जैसे ही मैं इस फीडबैक को निकाल देता हूं, इसकी एक वायर को देखिए, ये वापस आपका बंद हो जाएगा। ये वापस से बंद हो गया। आउटपुट वोल्टेज भी इसकी एक मोमेंट के लिए बढ़ी थी, लेकिन ये फीडबैक नहीं मिलने की वजह से बंद हो गया था। फिर से ऑन होगा और फिर से ये दोबारा से आपका बंद हो जाएगा। अगर मैं इसको कनेक्ट कर देता हूं, जो कि हमने फीडबैक यहाँ पे बनाया है एक transformer को यूज करके, अब ये ऑन हो जाएगा तो दोबारा से बंद नहीं होगा। आप देखिए इसको, ये आउटपुट वोल्टेज यहाँ पे आ रही है इसकी, ये अब दोबारा से बंद नहीं होगा। हमने इसको फीडबैक यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। तो अभी हम क्या करेंगे, आउटपुट हमने चेक कर ली, मेंस को भी मैं आप यहाँ पे ऑन करके आप लोगों को चेक करवा देता हूँ। अभी मैंने मेंस मोड पे इसको ऑन कर दिया है। अब ये बैकअप मोड पे इसका डिस्चार्जिंग करंट है दस एम्पियर। अब ये मेंस पे आ जाएगा और मेंस पे भी इसकी चार्जिंग यहाँ पे प्रॉपर रहेगी। ये मेंस पे आ गया है, सिंबल यहाँ पे माइनस का आ गया है। अब ये चार्जिंग यहाँ पे धीरे धीरे राइज हो जाएगी। मेंस मोड पे भी हमने चेक कर लिया, प्रॉपर तरीके से ये काम कर रहा है। अगर फीडबैक नहीं होगा तो मेंस मोड पे भी ये कंटिन्यू बीप करेगा। मैं यहाँ पे करके दिखाता हूँ, इसका जो फीडबैक का जो है, हमने जो transformer as a feedback use किया है उसको मैं यहाँ पे निकाल देता हूँ। अब देखिए चार्जिंग इसने बंद कर दी है और ये लगातार यहाँ पे बीप शो कर रहा है। यहाँ पे ये आपको ट्रिप का यहाँ पे मैसेज आएगा सामने, इसको स्टडी कर लेते हैं। Mains fuse trip, mains fuse trip ये दिखा रहा है, जबकि फ्यूज हमारा ओके है। इसका मतलब फीडबैक इसको नहीं मिल रहा है, उस कंडीशन में ये ऐसा करेगा। अब मैं इसको वापस लगा देता हूं यहाँ पे, मैंने इसको वापस लगा दिया, ये वापस देखिए दस एम्पियर आ गया है। निकालते ही ये बीप करेगा और ये चार्जिंग करंट बंद कर देगा। जैसे ही मैं इसको वापस लगाऊंगा फीडबैक को, बीप साउंड बंद हो जाएगी, चार्जिंग फिर से आने लगेगी। एक बात का आपको विशेष ध्यान देना है कि ये जो transformer है ये लगभग 220 से जीरो बारह का यूज करें या 230 से जीरो बारह का यूज करें तो आपको रेगुलेशन ठीक मिलेगी, चार्जिंग भी परफेक्ट मिलेगी। हमारे पास भी कुछ इस तरीके का ही है, मैं आपको चेक करवा देता हूं। इसकी ये सेकेंडरी है 13.8, यानी कि लगभग ये 13.8 निकाल रहा है। इनपुट कितनी है इसकी वो भी चेक कर लेते हैं, यानी कि इसकी प्राइमरी पे कितनी वोल्टेज है वो मैं चेक करके दिखा देता हूँ। दो सौ उनतीस तीस पे ये आपका 14 वोल्ट निकाल रहा है, यानी कि 220 से ये जीरो बारह का ये transformer है। अगर आप इसकी जगह कम या ज्यादा वोल्टेज का transformer यूज करेंगे तो इसकी आउटपुट वोल्टेज भी कम ज्यादा हो जाएगी और इसकी चार्जिंग पे भी इफेक्ट आएगा। मैं आपको यहाँ पे करके भी दिखा देता हूँ। जीरो बारह की जगह अगर मैं गलती से 24 वोल्ट का transformer लगा देता हूं तो आउटपुट देखें आप, यहाँ पे आउटपुट कम हो जाएगी। मैं इसको ऑफ कर देता हूं यहाँ पे एक बार, आउटपुट वोल्टेज देखिए यहाँ पे कम हो जाएगी। अभी मैं आप लोगों को लगा के दिखाता हूँ। ये मैं जीरो निकाल देता हूँ और यहाँ पे ये देखिए, जैसे ही मैंने 24 वोल्ट कनेक्ट की तो इसकी आउटपुट वोल्टेज लगभग 110 वोल्ट के आसपास आ गई, जबकि 220 वोल्ट या 230 वोल्ट थी। ये देखें यहाँ पे। और वापस मैं अगर इसको 12 वोल्ट से कनेक्ट करता हूं, ये देखिए 12 वोल्ट से कनेक्ट किया तो लगभग 220 के आसपास है। और 12 की जगह अगर 24 वोल्ट से कनेक्ट कर देता हूं तो ये देखिए 110 के आसपास है। यानी कि इसको लगा कि वोल्टेज ज्यादा आ गई है पीछे, तो इसने पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन से उस वोल्टेज को डाउन कर लिया है, कंट्रोल कर दिया है, फीडबैक के हिसाब से कंट्रोल कर दिया है। फीडबैक ज्यादा आ गया 24 वोल्ट तो वोल्टेज आउटपुट वोल्टेज उसने कम कर दी है। और यहाँ पे अगर मैं 12 वोल्ट लगा देता हूं यानी कि जीरो बारह, तो आउटपुट वोल्टेज पूरी 220 वोल्ट है। यानी कि transformer जो लगाना है वो उससे आपकी आउटपुट वोल्टेज जो है वो यहाँ पे कंट्रोल होती है। तो आपको 12 वोल्ट का ही transformer लगाना है। 18 का लगाएंगे तो वोल्टेज कम हो जाएगी, 12 से कम लगाएंगे तो वोल्टेज यहाँ पे बढ़ जाएगी। उसी तरीके से चार्जिंग पे भी उसका इंपैक्ट आएगा। तो आपको जो transformer लगाना है वो 220, 230 से लेके जीरो बारह के आसपास ही आपको वो transformer लगाना है, क्योंकि 2 4 5 वोल्ट तो वेरिएशन हो जाए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन 12 की जगह 24 लगाएंगे तो वोल्टेज हाफ हो जाएगी और 6 लगाएंगे तो वोल्टेज बहुत ज्यादा हो जाएगी। तो transformer को आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से सिलेक्ट करके ही इसको लगाना है और उसके बाद चेक तो आप कर ही लेंगे। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो उनको लाइक और शेयर जरूर करें। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर जाके देख सकते हैं। और इसी वीडियो के एंड स्क्रीन पर मैं आप लोगों के लिए 4 वीडियोस अपलोड कर रहा हूं, उनको आप समय निकाल के जरूर देखें। Thank you दोस्तों।